चलिए आपको लिए चलते हैं Pune, जहां एक मल्टीनेशनल कंपनी ने कर्मचारियों के लिए घर से दफ्तर साइकिल से आने जाने की जो पहल है इसकी शुरुआत की है। सड़क पर बढ़ते ट्रैफिक के शोर और प्रदूषण को हराने के लिए कंपनी ने ये कदम उठाया है। देखिए कैसे।
सड़क पर भारी ट्रैफिक का दबाव, आपाधापी का माहौल, एक दूसरे से आगे बढ़ने की होड़, जाम से बार बार दो चार होना, प्रदूषण की मार, ऊपर से जल्दी ऑफिस पहुंचने की टेंशन। ऐसे में करे तो करे क्या? अक्सर शहरों में आम लोगों के साथ साथ नौकरी पेशे वाले लोगों को भी इससे रूबरू होना पड़ता है। Pune भी इससे अछूता नहीं है। ऐसे में इस समस्या को मात देने के लिए Pune की एक निजी software company ने अनोखा कदम उठाया है। कर्मचारियों के लिए साइकिल से आने जाने की पहल की है।
दिन में एटलीस्ट एक बार तो आप साइकिल पे आया कीजिए घर से ऑफिस तक, सो that हम पोल्यूशन कम कर सके, जो ट्रैफिक कंजेशन है Pune में उसको कम कर सके और ग्लोबल एनवायरनमेंट को कुछ हद तक हमारे इनिशिएटिव से कम कर सके।
परिवार जैसे साथ में साइकिल कर रहे थे, तो एक काफ़ी अच्छी फीलिंग आती है, काफ़ी इंस्पिरेशन मिलता है और खुद का तो सपोर्ट, खुद का तो फिटनेस अच्छा होता ही है, लेकिन उसके साथ प्रदूषण भी कम करने से हम ऐसे कह सकते हैं कि पृथ्वी का भी फिटनेस बढ़ता है, तो बहुत अच्छी फीलिंग है।
कंपनी की इस पहल को कर्मचारियों का फुल सपोर्ट मिल रहा है। पुलिस प्रशासन भी कंपनी के इस प्रयास को खूब सराह रही है, क्योंकि एक समय Pune की गिनती सबसे खूबसूरत शहरों में होती थी। वातावरण स्वच्छ था, सड़क पर ट्रैफिक का ज्यादा बोझ नहीं था। Pune शहर को साइकिलों का शहर कहा जाता था। लेकिन वक्त बदला तो हालात भी तेजी से बदले। गाड़ियों के बढ़ते बोझ से शहर हांफने लगा। क्यों? आंकड़ों की जुबानी से समझिए। Pune आर टी ओ के मुताबिक इस वक्त Pune में तैंतालीस लाख वाहन है। साल दो हज़ार बाईस के पहले सात महीनों में ही Pune में एक दशमलव पांच लाख नए वाहन का रजिस्ट्रेशन हुआ है, जिससे दिन प्रतिदिन यातायात की समस्या गंभीर होती जा रही है। इस चुनौती से निपटने के लिए पुलिस कई कदम उठा रही है।
सबसे पहले तो हम लोगों ने अपना जो ट्रैफिक ब्रांच है उसको स्ट्रेंथन किया है। उसमें हमने कांस्टेबल्स तीन सौ और आठ सौ वार्डन ऐड किए हैं। हमने जो सिग्नल्स है उनको सिग्नलाइज करने की कोशिश की है, सिग्नल जो ख़राब है उनको ठीक करने की कोशिश की है, जो पॉटहोल्स है उनकी लिस्ट बनाई है और पी एम सी कोऑर्डिनेशन को भरने की कोशिश की है। जो हमारे मतलब इंक्रोचमेंट्स हैं उनको भी दूर करने की कोशिश कर रहे हैं।
जाहिर है, एक I T company की नेक पहल कहीं न कहीं Pune के गौरव को वापस पटरी पर ला सकती है।
Pune शहर जिसे I T का हब कहा जाता है, वहां पर बहुत ज्यादा संख्या में जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स है वो अपनी गाड़ियों से ऑफिस आया जाया करते हैं। उनका उद्देश्य यही है कि सड़क पर कम से कम अगर वाहन आते हैं, साइकिल ज्यादा आती है तो प्रदूषण भी कम होगा और जो ट्रैफिक कंजेशन है वो भी दूर होगा।
Pune से पंकज खेलकर के साथ good news today.